हेलो बच्चों, इस वाली वीडियो में हम आपके लिए लेके आ गए हैं अगले क्वेश्चन सेट नंबर दो के, सेट नंबर एक के 2020 के। ये वाला क्वेश्चन मैं कराऊंगा, पहले आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन देखो बच्चों, ये पांचवें खंड का मैं खा वाला क्वेश्चन कराऊंगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, सिद्ध कीजिए कि वृत्त पर बाह्य बिंदु से खींची स्पर्शियां केंद्र को बाह्य बिंदु से मिलाने वाले वाली रेखा के बराबर कोण बनाती हैं। चित्र में कोण ए ओ बी बराबर सौ दिया है, तो कोण ए पी ओ निकालना है। तो ये चित्र आप देख लीजिएगा यहाँ पे ए, ठीक है, ये चित्र है। मैं सवाल इसका सॉल्यूशन इसको सॉल्व करता हूँ और किस प्रकार से हम लोग करेंगे, चलो देखते हैं। बच्चों और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन नंबर पाँच जो है, यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखेंगे चित्र से, ये चित्र बनाया हुआ है मैंने यहाँ पे, यहाँ पे चित्र बच्चों बनाया हुआ है। अब क्या किया है कि त्रिभुज ओ ए पी तथा त्रिभुज ओ बी पी में दो त्रिभुज बन रहे हैं। देखो एक ए बन रहा है और दूसरा ए नीचे से बन रहा है। ए पी और बी पी दो स्पर्श रेखाएं हैं, तो ए पी बराबर बी पी, ए पी जो है वो बी पी के बराबर है, ओ ए बराबर ओ बी के है, ओ ए ओ बी के बराबर है। बच्चों आई होप इतना क्लियर है, और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछेंगे, ठीक है। और इसके आगे यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं इसमें क्या कह रहा है। उसके बाद यहाँ पे कोण ए ओ पी बराबर कोण ओ बी पी बराबर सौ था, तो आधा हो गया तो पचास हो जाएगा। उसके बाद ए ओ लंब का निशान है ए पी, तो ये नब्बे डिग्री का कोण होता है। ए इसके बराबर जब आएगा बच्चों तो क्या होगा, नब्बे में से पचास घट जाएंगे और दो से भाग हो जाएगा तो आएगा बीस, तो कोण ए पी ओ बराबर बीस डिग्री, ठीक है। आई होप इतना बच्चों क्लियर है, और कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। इसका गा वाला सवाल मैं कराने जा रहा हूँ अब। ये सवाल गा वाला देखो क्या कह रहा है, सिद्ध कीजिए कि cos A upon one minus tan A minus sine square upon cos A minus sine A बराबर cos A plus sine A, इसको प्रूव करना है। तो हम एल एच एस ये वाला होता है, एल एच एस लेके चलेंगे, आर एच एस को प्रूफ करेंगे। और हम कैसे करते हैं चलो हम जानते हैं इस वीडियो में आगे। वॉइस बच्चों क्लियर आ रही होगी आई होप, जुकाम हो गया थोड़ा। तो यहाँ पे एल एच एस हम लोग ले लेंगे, क्या लेंगे एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड। तो क्या कह रहा है, cos A upon one minus tan A Minus sine square A upon cos A minus sine A. अब आर एच एस प्रूफ करेंगे हम लोग, ठीक है, किस प्रकार से करेंगे चलो देखते हैं आगे। तो इसको टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा एक फार्मूला होता है, ठीक है। तो कॉस ए बटे वन माइनस साइन ए बटे कॉस ए, ठीक है, माइनस साइन स्क्वायर ए बटे cos A minus sine A. इतना क्लियर है बच्चों। इसकी इधर मल्टीप्लाई होगी, ठीक है, और जे वाला ऊपर पहुंच जाएगा तो cos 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 square A upon cos A minus sine A, ठीक है, इतना क्लियर है। Minus sine square A upon cos A minus sine A, इतना क्लियर है बच्चों। तो बच्चों आगे हम ये है, जब हर समान होते हैं तो एक लाइन खींच लेते हैं बटे का निशान, इसको cos A minus sine A, ठीक है। तो ये direct cos square A minus sine square A. तो ये बच्चों A square minus B square का फार्मूला होता है ए प्लस बी, यानी कि कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी हो जाएगा। देखो बच्चों cos A plus sine A हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा cos A minus sine A, ठीक है, upon cos A minus sine A. तो ए वाला सेम सेम में कट गया, अब बचा गया यहाँ पे जो ड्यू रह गया, ड्यू रह गया cos A plus sine A. तो ए बच्चों आ गया है हमारा, ए आ गया है आर एच एस, क्या आ गया आर एच एस, यानी कि ये हमारा आंसर आ चुका है, ठीक है। तो बच्चों आई होप इतना क्लियर है। ये यहाँ पे जो वाला ये आंसर लाना था हम आंसर इसका ला चुके हैं, ठीक है, और इतना क्लियर है, ठीक है। अब घा वाला सवाल हम लोग देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है। घा वाले सवाल में कह रहा है पानी बचाओ अभियान अभियान के प्रति जागरूकता के लिए एक कॉलोनी के तीस घरों का सर्वे करके पानी की मासिक खपत का व्यय निम्न सारणी में दिया गया है, माध्य व्यय ज्ञात कीजिए। तो ये व्यय जो है ये दिया हुआ है, घरों की संख्या ये दी हुई है, ठीक है। तो किस प्रकार से निकालेंगे चलो इस वीडियो में आगे हम लोग जानते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया बच्चों प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, कर लें, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे देखेंगे आप लोग, ये बच्चों हमने एक टेबल बनाया हुआ है, ठीक है। टेबल अपनी कॉपी में बना लो, ठीक है, देख देख के बना लो इससे, Unsolved Paper से, ठीक है। और इसमें क्या करेंगे, ये हम मध्यमान निकालें, ये बीच वाले वैल्यू होती है मध्यमान, यानी कि इन दोनों को जोड़ के इसका आधा करते हैं, ठीक है, तो मध्यमान आ जाता है बच्चों। तो थोड़ा मैं बता दूँ आपको यहाँ पे, थोड़ा मैं इस पेपर पे बता देता हूँ आपको सॉल्व करके। यहाँ पे मध्यमान जैसे पैंसठ में अड़सठ जोड़ेंगे, आठ पाँच तेरह, छः छः बारह, तेरह, एक सौ तैंतीस बनेंगे। अगर इसको दो से भाग करेंगे, दो छंग बारह, एक तीन दो छंग बारह, तो एक पॉइंट जीरो दो पंचे दस, छियासठ दशमलव पाँच जो आया है बच्चों, तो वो यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। इसी प्रकार से इसको आधा आधा करके हम कर लेंगे, ठीक। एफ की जो घरों की संख्या होती है उसको एफ लिखते हैं और उसको नीचे जोड़ लेते हैं एन बराबर तीस। उसके बाद इस एफ और इंटू एक्स की गुणा कर लेते हैं तो गुणा ये आएगी, ठीक है। इसको अगर हम जोड़ेंगे तो ये आएगा बच्चों, ठीक है। तो इस इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद हम लोग आगे जानते हैं किस प्रकार से हम लोग करते हैं इसको सॉल्व। यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ एन बराबर तीस है और ये होता है सिग्मा एफ एक्स बराबर बाईस सौ पचहत्तर, तो माध्य व्यय sigma F X upon N, A formula होता है, ये होता है बच्चों, ये होता है बच्चों फार्मूला। ये फार्मूले में ये सारी वैल्यूज़ को पुट करेंगे, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो बच्चों पचहत्तर पॉइंट नाइन आंसर हमारा आ जाएगा। तो आई होप इतना बच्चों बहुत अच्छी तरह से क्लियर होगा, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछें, ठीक है। और हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये चार सवाल, ये चार सवाल खंड छः के जो चार सवाल दिए हुए हैं, ठीक है। ये सवाल देख लो आप, और चार घा यानी कि चारों सवाल के वीडियो का मैंने वीडियो करा रखी है इसकी, ठीक है। उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, चारों सवालों की वीडियो करा रखी है मैंने यूट्यूब पे अपने चैनल पे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। उसमें आप वीडियो देखेंगे, ठीक है। और अगर वीडियो नहीं देखना तो मैं यहाँ आगे आप वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, शॉर्ट वीडियो होगी और फटाफट आप आंसर देख के मार्क करके और आंसर लिख लेंगे, ठीक है। नहीं तो आप वीडियो वहाँ पर जाके डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। नहीं तो वीडियो में आगे मैं फ़ोटो से वीडियो ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो बच्चों इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। और आगे आप वीडियो देखें तो आ, आगे देखते हैं, ठीक है। देखो हेलो बच्चों, हम छः का का वाला सवाल आपको दिखा रहे हैं, इसको आप नोट करो यहाँ से। देखो यहाँ पे माना इकाई का अंक बराबर एक्स, मतलब दहाई का अंक बराबर एक्स, इकाई का अंक बराबर बाय, और संख्या दस एक्स प्लस बाई बन जाएगी। तो अंक पलटने पर दस बाई प्लस एक्स, प्रश्नानुसार जो प्रश्न कह रहा है एक्स वाई बराबर थ्री बाई तिगुना, तो इसको इसी प्रकार से हम लोगों ने सॉल्व किया है, इसको आप नोट कर लेंगे, ठीक है। और नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, इसकी वीडियो यूट्यूब पे अपलोडेड है, वहाँ से आप देख लेंगे, ठीक है। सेकेंड वाला सवाल भी आप यहीं से देख लेंगे, देख लो अच्छे से, दिख रहा है आपको। अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से वीडियो और डिटेल्ड वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है। ओके बच्चों, छः का गा वाला जो सवाल है उसको भी आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, यहाँ से छः का गा, ठीक है। और घा भी नोट कर सकते हैं, घा भी देख लें आप, आप यहाँ से अच्छे से।
देख लिया आपने बहुत अच्छे से, आपको समझ में भी आ गया होगा, डिटेल्ड इसमें एक्सप्लेनेशन करा हुआ है मैंने, तो आप देख लीजिएगा अच्छे से अच्छे से। ठीक है, आगे बढ़ें। ठीक है, घा का अगला पोर्शन मैं दिखाता हूँ आपको। ये वाला अगला पोर्शन है, आप लोग यहाँ से अच्छे से देख लो इसको, नहीं तो इसको आपको सॉल्व तो कर ही लेते होंगे आपको। ठीक है, आप सॉल्व तो कर ही लेते होंगे, आप यहाँ से देख लो, डाउट भी हो तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ लेना। ठीक है, ठीक है, ओके, हम आगे बढ़ते हैं अब। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और इसी तरह से हमारे साथ बने रहें। और thank you so much for watching this video. मिलते हैं एक नई वीडियो में और नए वीडियो के साथ, नया सेट के साथ। Thank you so much for watching this video.